एवरीवन, तो कैसे हैं आप लोग? तो देखिए बेटा, हम लोग Valiant Series में आ गए नेक्स्ट चैप्टर chemical equilibrium में। तो अभी तक हम लोगों ने क्या क्या कंप्लीट कर लिया Valiant Series में? Valiant Series में हम लोगों ने some basic concept and, uh, redox titration means stoichiometry complete कर लिया था, दो हो गए। और उसके बाद फिर हम लोगों ने सॉलिड स्टेट कंप्लीट किया, फिर इसके बाद फिर हम लोगों ने सोल्यूशन कंप्लीट किया। और ये सब पूरा का पूरा क्या था, Jee Advanced के लिए था, 2021 के लिए था, ठीक है। अब नेक्स्ट चैप्टर आपके सामने है, that is chemical equilibrium. अब chemical equilibrium में, अ, जो बहुत इंपॉर्टेंट है, जहां पर आपको दिक्कत होती है, वही सारी चीजें, जैसा कि एज यूजुअल आपको पता है बेटे कि हम चैप्टर वही सारी चीजें ले रहे हैं जहां पर आपको प्रॉब्लम होती है, जिससे कि आप चीजों को और आसानी से कर पाओ, समझ पाओ, ठीक है। तो आगे बढ़ें, उसके पहले स्वैग से स्वागत है आप सभी का, most welcome to all of my lovely and प्यारे VKSian, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। और चलिए शुरू करते हैं बिना किसी रुकावट के, लेट्स रोल। तो आज हम लोग जो बात करने जा रहे हैं chemical equilibrium में, जो पहला हमारा सब टॉपिक होगा that will be simultaneous equilibrium. तो साइमल्टेनियस इक्विलिब्रिया का मतलब ही, साइमल्टेनियस का मतलब बेटा क्या होता है, साथ साथ, मतलब एक से ज्यादा इक्विलिब्रियम अगर रिएक्शंस एक साथ चल रही हैं, है ना, तो उनको हम साइमल्टेनियस बोल सकते हैं। और साइमल्टेनियस बोलने के लिए क्या-क्या कंडीशंस होंगी वो सारी की सारी चीजें हम आपको बताएंगे, है ना। तो वो सब चीजें हम लोग डिटेल में डिस्कस करेंगे। उसके पहले इससे रिलेटेड क्या-क्या क्वेश्चंस हो सकते हैं हम लोग बात करते हैं, थोड़ा सा है झलक दिखला जा सेक्शन की, जेडीजी सेक्शन की बात कर लेते हैं, है ना। थोड़ा सा हम आपको दिखा देते हैं सबसे पहले। तो देखिए क्या-क्या चीजें हम लोग, कैसे क्वेश्चंस हम लोग करेंगे, यहाँ पर आपको थोड़ा सा आइडिया लगना चाहिए। तो देखिए ये आपके सामने है, ये आपके सामने है, देखते जाएं आप कुछ इस तरह से, है ना। तो ये कुछ क्वेश्चंस हम लोग साइमल्टेनियस में आप करेंगे, आपको दिखाएंगे हम कैसे कैसे क्या क्या होता है, ठीक है। और उसके बाद फिर हम लोग आगे बढ़ेंगे। नाउ अब हम बात करते हैं बेटा किसकी, simultaneous equilibrium की, ठीक है। तो जरा देखिए क्या है simultaneous equilibrium. बेसिकली बेटा क्या है, जरा ध्यान से समझने की कोशिश करना, बहुत बढ़िया चीज है ये, है ना। Whenever two और more equilibrium, whenever two और मोर, तो मिनिमम तो दो होने चाहिए equilibrium reaction, yes, stabilized in a same container, एक ही कंटेनर के अंदर, एक ही डब्बे के अंदर होने चाहिए, ठीक है। Having at least one of reactant और product common between them is called simultaneous equilibrium. तो साइमल्टेनियस का कंडीशन बेटा क्या है कि एक से ज्यादा रिएक्शन होनी चाहिए, एक ही कंटेनर के अंदर होनी चाहिए, और वो जो रिएक्शंस है एक से ज्यादा, उनमें से कोई एक सब्सटेंस कॉमन होना चाहिए, कोई एक सब्सटेंस कॉमन होना चाहिए। जैसे कि यहां पर देखो सी और सी कॉमन है और एक ही कंटेनर के अंदर है, दोनों इक्विलिब्रियम पे है, तो इसको हम लोग क्या बोलेंगे, that will be called simultaneous equilibrium. और भी एग्जांपल हम आपको दिखाएंगे, ठीक है, तो इसमें क्या होता है बेटा, सारे के सारे, है ना, या फिर one of the product is common, जैसे इसमें क्या है, one of the product is common, या ये हो सकता है कि, कि, अ, एक का प्रोडक्ट एक का रिएक्टेंट, मतलब कोई सा भी पहले रिएक्शन का और दूसरे रिएक्शन का कोई भी एक स्पीसीज रिएक्टेंट या प्रोडक्ट का अगर कॉमन हो गया और रिएक्शन इक्विलिब्रियम में है, एक से ज्यादा रिएक्शन है, एक ही कंटेनर के अंदर है, then there will be simultaneous equilibrium. तो मुझे लगता है कि आप साइमल्टेनियस कब होगा ये आप समझ गए होंगे, राइट। और ये सब एक साथ सेम टाइम पे, ऐसा कभी भी नहीं होगा, ध्यान रखना बेटा कि मान लो दो रिएक्शन है, ये पहले इक्विलिब्रियम पे आ जाए, ये बाद में आ जाए, ना ना, ऐसा, ऐसा कभी नहीं होगा। जब कभी भी simultaneous equilibrium की हम बात करेंगे तो सारी रिएक्शंस एट ए टाइम बिल्कुल सेम टाइम पे इक्विलिब्रियम पे होंगी, सेम टाइम पे इक्विलिब्रियम पे होंगी। तो इस चीज का भी आपको ध्यान रखना है। जैसे कि so all the equilibrium reactions come simultaneously, एक साथ in equilibrium at same time. ऐसा नहीं हो सकता कि एक रिएक्शन इक्विलिब्रियम में पहले आ जाए और दूसरी रिएक्शन इक्विलिब्रियम में नहीं आए, ऐसा कभी नहीं होगा। अगर आप simultaneous equilibrium की बात करो तो जितनी भी रिएक्शंस हैं, दो, बीस, दो हजार, जितनी भी रिएक्शंस हैं एक सेम कंटेनर के अंदर, वो सब की सब इक्विलिब्रियम में होंगी और एक साथ इक्विलिब्रियम पे आएंगी। तो सभी रिएक्शंस, तो देखो आपको पता है ना, हम लोग इंग्लिश में सारी चीजें बहुत अच्छे से और भी डिफाइन कर लेते हैं, तो सभी रिएक्शंस एक साथ इक्विलिब्रियम में आएंगे। अब कंडीशन मैंने आपको बताया था कि साइमल्टेनियसली बेटा क्या हो सकता है कि maybe one of the reactant common, उन रिएक्शंस में कोई रिएक्टेंट कॉमन हो जाए, या maybe one of the product common, या कोई प्रोडक्ट कॉमन हो जाए, या maybe one of the reactant and product, मतलब एक का रिएक्टेंट और दूसरे का प्रोडक्ट कॉमन हो जाए, तो कुछ भी कॉमन हो सकता है, बट कॉमन होना चाहिए दो रिएक्शंस में। बात समझ रहे हो? चलिए, तो आप यहां तक बात भी बेटे समझ जाते हो, समझ गई आपको बात, है ना। तो हम ये, हमने ये क्या मान लिया है, हमने ये मान लिया है, अब मान लिया कि एक्चुअली यही होगा कि सभी रिएक्शंस इक्विलिब्रियम में आ चुकी हैं, जो होना था सब हो गया और फाइनली सारी रिएक्शंस इक्विलिब्रियम में आ चुकी हैं, हम ये मान के चलेंगे। Now all are at equilibrium and, और इक्विलिब्रियम पर आपको पता है कि सारी की सारी चीजें क्या होती हैं, कांस्टेंट होती हैं। सो एवरीथिंग इज कांस्टेंट। और यही मानकर अब हम सारे क्वेश्चन सॉल्व करेंगे, और यही मानकर हम सारे क्वेश्चन सॉल्व। तो ये सार था, ये बेस था simultaneous equilibrium का। तो एक बार समझ लो मैंने क्या बोला कि एक कंटेनर होना चाहिए, एक से ज्यादा रिएक्शन होनी चाहिए, टू और मोर देन टू होनी चाहिए, और उन रिएक्शंस में जैसे सब आगे बढ़ते जाओगे, जब कभी भी दो रिएक्शंस के कंपैरिजन की बात करोगे, आगे बढ़ते चले जाओगे, तो बेटा कोई एक, कोई एक स्पेसीज कॉमन आनी चाहिए। आगे एग्जांपल्स हम दिखाएंगे स्टेप बाय स्टेप, ठीक है। और सारी की सारी रिएक्शन एक साथ इक्विलिब्रियम पे आएंगी, ऐसा नहीं होगा कि एक आए और दूसरी ना आए। और जब हम साइमल्टेनियस की बात करेंगे तो हम ये पूरा फाइनली मान लेंगे कि सारी जितनी भी रिएक्शन है सब एक साथ इक्विलिब्रियम पे हैं, सेम टाइम पे हैं, ठीक है। और वहां पर जो कॉन्सेंट्रेशन मोल्स जो भी होता है, सारा का सारा चीज क्या हो चुका है, कांस्टेंट हो चुका है, राइट। तो क्योंकि इक्विलिब्रियम का कंडीशन आपको पता है कि इक्विलिब्रियम पे हम लोग क्या, उसका क्या डेफिनेशन है, उसके बेसिस पे एवरीथिंग इज कांस्टेंट, ठीक है। और यही सब मान के हम क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे, ठीक है। तो चलिए अब एग्जांपल्स हम आपको दिखाते हैं। देखिए जैसे कि मान लो ये है, एक एक करके समझना बेटे बात को, और बढ़िया तरीके से आगे बढ़ेंगे हम लोग, ठीक है। चलिए पहले पानी पीते हैं।
पहला चीज तो आप मुझे ये बताएं कि एक कंटेनर के अंदर है, राइट, क्या ये Simultaneous Equilibrium का केस बन रहा है, पहले तो ये बताएं। एक रिएक्शन ये आपके सामने है, ठीक है, आ, जिसका इक्विलिब्रियम कांस्टेंट केपी वन है। दूसरा रिएक्शन आपके सामने है जिसका इक्विलिब्रियम कांस्टेंट केपी टू है, ठीक है। अब मुझे आप ये बताओ बेटा, क्या ये दो रिएक्शन Simultaneous Equilibrium को रिप्रेजेंट कर रहा है, कैसे? देखो कोई भी चीज देखो, इसमें ए है, बी है, सी है, इसमें क्या है, पी, डी एंड सी। तो देखो यहां भी सी, यहां भी सी, अरे भाई साहब गजब हो गया तो गजब हो गया, इसका मतलब ये Simultaneous Equilibrium पे। अब Simultaneous Equilibrium पे है तो ऐसी रिएक्शंस को हम लिखें कैसे, ऐसी रिएक्शंस को हम लिखें कैसे, तो अब ये भी हमें समझना होगा भाई। तो जरा ध्यान से और गौर फरमाइएगा बेटे, ऐसी रिएक्शन को लिखने का तरीका क्या होगा कि आप जरा ध्यान दो, यहां से आप लिखो माइनस एक्स, लिखा आपने माइनस एक्स। अब फिर कोएफिशिएंट्स को देखो, जैसे यहां पर वन है तो यहां पे वन एक्स निकाल दो। अब यहां पे देखो कोएफिशिएंट वन है, यहां पर टू है, तो वन है तो यहां पर वन एक्स लिख दो, यहां पर टू तो यहां पर टू एक्स लिख दो, समझना समझना। अब सी यहां पर टू एक्स है तो जरा देखो कॉमन देखो, अब यहां पर सी, यहां पर टू एक्स है तो इसका मतलब सी यहां पर भी कितना होगा, टू एक्स होगा भाई। बात समझ रहे हो बेटा, सी यहां पर भी कितना होगा, टू एक्स होगा, है ना। ए यहां पर ए नॉट था और सपोज ये पी जो है यहां पर बी नॉट था इनिशियली पहले, क्योंकि पी तो यहां पर है नहीं, तो पी मान के चलते हैं कि पहले से गिवन है और वो कितना है बेटा, बी नॉट है। अब समझिएगा ध्यान से, तो अब ये कुछ निकलेगा, सपोज ये कहां से निकला, वाई निकला, तो देखो यहां पर वन निकला तो ये वन है यहां पर, तो ये वाई बन गया। अब बेटा यहां पर वन है तो ये भी कितना बन गया, वाई बन गया। So this will becomes y plus two x. हमने कहा था कि सारी रिएक्शन एक साथ इक्विलिब्रियम पे होंगी। अब ध्यान देना बेटा, अब जब कभी भी दो रिएक्शंस की बात करो हमेशा दो दो रिएक्शंस लेके आगे बढ़ना, तो, तो फिर देखना कि जो कॉमन है उस पर जरा नजर डालना। तो कॉमन यहां पर सिर्फ सी है, तो यहां पर अगर ये y प्लस टू एक्स हो चुका है, इसका मतलब पूरे सिस्टम के अंदर जो सी होगा बेटा वो थ्रू आउट सिस्टम डिस्ट्रीब्यूटेड होगा। तो जो कॉन्सेंट्रेशन सी का आपको जहां भी देखोगे सिस्टम के अंदर कहीं पर भी आपको कॉमन मिलेगा, सेम मिलेगा। तो अगर यहां पर y प्लस टू एक्स है तो बेटा यहां पर भी इसको क्या कर दो, y प्लस टू एक्स कर दो। फाइनली आई होप मेरी बात समझ में आ गई होगी कि मैं क्या कहना चाह रहा हूं। चलो दोबारा लिखते हैं इसको फटाफट, ध्यान से देखिएगा, है ना, एकदम गौर फरमाइएगा जनाब, ठीक है, ध्यान से समझने की कोशिश करना मैं क्या बोलना चाह रहा हूं। ये इसका इनिशियल ए नॉट दिया है, इसका इनिशियल वेट बी नॉट दिया हुआ है। चलिए आगे बढ़ते हैं, आपने पहचान लिया कि कैसे क्या होना है, ठीक है। अब जरा ध्यान दीजिएगा, इसको माइनस एक्स निकाला, एक्स निकाला तो यहाँ वन है तो ये एक्स हो गया बेटा, यहाँ पे टू है तो ये टू एक्स हो गया। चलिए अब यहाँ पर भी सी है, यहाँ पर भी सी है, तो अगर ये टू एक्स है तो ये भी टू एक्स यहाँ पर लिख दो ऑलरेडी आप। चलिए अब ये बी नॉट था, कुछ निकलेगा वाई, अब यहाँ पे वन है तो वन वाई हो गया, यहाँ पे वन है तो यहाँ पे वाई बन जाएगा, यहाँ पर वन है देखो बेटे, तो यहां पर भी y बनेगा, टू एक्स तो था ही था और y और आ गया तो y प्लस टू एक्स हो गया। चूंकि ये कॉमन है दोनों में, अगर ये y प्लस टू एक्स हो चुका है तो ये भी कितना हो जाएगा बेटे आपका y प्लस टू एक्स हो जाएगा। So this will also be y plus two x. तो इस तरह से आप Simultaneous Equilibrium के रिएक्शंस को राइट करोगे, लिखोगे। बात समझ में आती है क्या बेटे, बात समझ में आती है क्या बेटे, है ना। तो कुछ इस तरह से हम लोग इसको आगे समझ सकते हैं। चलिए नेक्स्ट और दिखाते हैं हम आपको, अगला देखिएगा।
लिखना सीखो पहले, लिखना सीखो पहले, ठीक है। चलो अब इस पे देखते हैं, इसका इनिशियल ए नॉट था, यहां पे वन है, ठीक है, यहां पे टू है, यहां पे थ्री है, यहां पे वन है, यहां पे वन है, यहां पे वन है। जरा ध्यान से देखिएगा, पहले दो दो रिएक्शंस को हमेशा लेके चलना, तरीका बता रहा हूं, क्योंकि अगर ये लिखना सीख गए तो साइमल्टेनियस आ गया आपको। बताओ बेटा, माइनस एक्स लिख दिया, अब यहाँ पे वन है तो यहाँ एक्स लिख दिया, यहाँ पे थ्री है तो यहाँ पे थ्री एक्स लिख दिया। अब बताओ इन दोनों में सी कॉमन है क्या? यस कॉमन है। अब बेटा इसका थ्री एक्स मोल बना है तो यही थ्री एक्स मोल तो आगे बढ़ेगा, बात समझ रहे हो? अब ये मत समझना कि सर यहां पर टू है तो हम यहाँ टू एक्स लिख लिया। अरे भाई ये जो सी थ्री एक्स बन गया है, मान लो इसके दस मोल बन गए, मान लो इसके दस मोल बन गए, तो रिएक्शन बेटा जब आगे बढ़ेगी सी के, सी से, तो सी के दस मोल से ही तो आगे बढ़ेगी, तो गड़बड़ मत करना। अब ये जो कॉमन यहां पर आपको दिख रहा है, नजर आ रहा है ना बेटा, ये जो कॉमन यहां पर आपको नजर आ रहा है, ये जो कॉमन, ये सी, इसको ऐसे थोड़ा सा हाइपोथेटिकल नंबर लेके चलो तो ज्यादा समझ में आएगा। आप मान के चलो कि ये रिएक्शन हुआ और सी यहां पर कितना मोल बन गया, दस मोल बन गया। अब आपको सी से क्या बनाना है, डी और ई बनाना है। तो बेटा बताओ सी कितना मोल बना है, दस मोल बना है ना बेटे, तो रिएक्शन स्टार्ट कितने मोल से होगी आगे, इस, इस सी की रिएक्शन दस मोल से ही तो स्टार्ट होगी। तो बात समझना, गड़बड़ मत करना, मैं क्या बोलना चाह रहा हूं। इसका मतलब ये कितना है, थ्री एक्स है। अब आप यहां पर माइनस वाई करें, तो जैसे आपने माइनस वाई किया, जरा गौर फरमाइएगा, तो यहां पर देखो बेटा माइनस वाई ना करके जितना कोएफिशिएंट उसको लेके चलोगे तो कभी दिक्कत नहीं होगी। अब जहां पे टू है तो माइनस टू वाई कर दें आप। चलिए कलर चेंज कर लेते हैं, रुको एक सेकंड, माइनस टू वाई कर लिया, चलिए माइनस टू वाई कर लिया। अब यहां पर देखो बेटा ये वन है तो वाई बन जाएगा, यहां पर टू है तो ये टू वाई बन जाएगा। अब सबसे पहले जो कॉमन स्पेसीज है उसको इक्वेट कर लो, बराबर कर लो एकदम। अब यहां पर ये देखो दस था, लेकिन बेटा फाइनली रिएक्शन होने के बाद ये three x minus two y हो चुका है, तो इसका मतलब अगर ये three x minus two y हो चुका है तो ये भी three x minus two y हो जाएगा। समझ रहे हो ना बेटे, ये भी three x minus two y हो जाएगा। आई होप कि आपको ये बात समझ में आई होगी। तो लिखने का तरीका सीखें पहले आप। अब देखो और भी कोई कॉमन तो है नहीं इसमें, है क्या? चलो चेक करो, A B C, C D E, नहीं हो गया काम। अब आगे बात करो, अब यहां पर देखो ये बी से स्टार्ट हुआ, अब बी कहां पर है? क्या बी पहले था? यस है, ये देखो बी यहां पर है, ये बी एक्स है। कहानी समझ रहे हो बेटे? तो बी यहां पर एक्स है, तो जितना है मान लो बी पांच मोल बना था तो बेटा पांच मोल ही तो आगे बढ़ेगा ना। तो समझ लो ना कहानी कि यहां पर टू है तो बहुत से लोगों को कंफ्यूजन हो सकता है कि सर यहां पर थ्री था तो थ्री एक्स, अब यहां पर हमने थ्री, इसको टू एक्स क्यों नहीं लिया? अरे भाई टू एक्स थोड़ी ले सकते हो, ये दस मोल बना है तो दस मोल से ही तो आगे बढ़ेगा। हाँ, जब हम रिएक्शन को आगे लिखते हैं एक्स और वाई के फॉर्म में तब हम स्टोइकियोमेट्रिक कोएफिशिएंट देखते हैं। तो आपने स्टोइकियोमेट्रिक कोएफिशिएंट कब देखा? ये तो दस था तो दस ले लिया। अब जब आप आगे बढ़ रहे हो तब आप स्टोइकियोमेट्रिक कोएफिशिएंट देख रहे हो, तो देखो टू है तो टू वाई निकला, वन है तो वाई बन गया, टू है तो टू वाई बन गया। आई होप मैं समझ गए हो गया आप बात। तो बी यहां पर एक्स है, ई कहीं नजर आ रहा है क्या? यस, ये देखो ई नजर आ रहा है यहाँ पे, ये देखो ई, तो ई, ई कितना है? टू वाई, तो यहां पर भी सीधे टू वाई, मान लो, मान लो थ्री मोल बन गया तो भाई थ्री मोल ही तो होगा ना, तो यानी टू वाई बना तो टू वाई ही तो होगा ना। अब ये टू वाई ले लिया। अब जरा देखिए कितनी मजेदार चीजें आएंगी अभी, मतलब तगड़े से सीखो बेटा, तगड़े से सीखो इन सब चीजों को। आप जरा गौर फरमाइएगा जनाब।
अब आगे बढ़ो, अब देखो एक्स भी ले चुके वाई भी ले चुके, अब यहां पर जेड ले लो, तो माइनस को हम टू जेड लिख सकते हैं क्योंकि टू था, बात समझ रहे हो बेटा। यहां पर वन है तो यहां पर माइनस को जेड लिखेंगे, यहां पर वन है तो यहां पर हम इसको जेड लिखेंगे। अब कॉमन चार्ट चेक करो, पूरा का पूरा कॉमन चेक कर डालो जो जो है। <clears throat> अब बताओ बेटा, यहां पर बी है तो बी कितना हो चुका है, एक्स माइनस टू जेड, और यहां पर बी है एक्स, तो इसको एक्स माइनस टू जेड कर दो। गौर फरमाइए मैं क्या बोल रहा हूं, ये देखिए एक्स माइनस टू जेड कर दिया। चलिए बी का काम ओवर हो गया, काम खत्म। चलो सी को चेक कर लो, C three x minus two y है यहां पर, C three x minus two y है, राइट। बी कितना था यहां पर, यहां कितना, ई कितना हो चुका है जरा देखो बेटा, जो कॉमन है, कॉमन को देखो, <coughs> यहां भी ई है और यहां भी ई है, चेक करो, यहां पर टू वाई, यहां पर टू वाई माइनस जेड हो चुका है, तो ये भी टू वाई माइनस जेड हो जाएगा आपका, ये भी टू वाई माइनस जेड हो जाएगा। हो गया, ई भी कंप्लीट हो गया आई थिंक। और देखो एफ तो कहीं कॉमन है नहीं, यस, तो जो कॉमन है उनको ध्यान से फाइनली जो हो जा रहा है उनको उतना ही कर दो। तो देखो सी भी आप मैच कर सकते हो, ये आपके सामने और बेटा ये आपके सामने। बताओ बेटे कहीं पर भी कोई दिक्कत है आप मुझे बताएं। देख लो ध्यान से देखो बेटा, क्योंकि अगर आपको ये लिखना आ गया, सच्ची बता रहा हूं बेटा, कि फिर तो मौजा ही मौजा है। तो पहले साइमल्टेनियस के एकदम केस बढ़िया से समझ लें बेटे, आप बढ़िया से समझ लें, क्योंकि फिर कोई दिक्कत आपको आगे आएगी नहीं। बात समझ रहे हो बेटे? तो यहां पर बी कितना हो चुका है आपका, एक्स माइनस टू जेड हो चुका है। सी कितना हो चुका है, three x minus two y हो चुका है। ई कितना हो चुका है, टू वाई माइनस जेड हो चुका है। ये आपका एक्स माइनस टू, तो आपका एकदम कहानी क्लियर है, के पी वन के पी टू। उसके बाद फिर ये वैल्यूज वगैरह क्वेश्चन हम आगे करेंगे, पहले ये बात को समझो कैसे लिखना है। तो आई होप यहां तक लिखना सिखाया, अभी नहीं रुको, अभी और आपको प्रैक्टिस कराते हैं। चलिए अब आगे देखिए, मान लो ये है हमारे पास, अब जरा गौर फरमाइएगा, मान लो हमारे पास ये ए है और ये बी है बेटे, इसका इनिशियली ए नॉट दिया है, इसका इनिशियली कॉन्सेंट्रेशन बी नॉट दिया हुआ है। चलिए शुरू करें, एकदम बिंदास शुरू करो मस्त। यहाँ पे थ्री है तो यहाँ पे थ्री एक्स लिख लिया, माइनस कर दिया, यहाँ पे टू है तो यहाँ टू एक्स लिख लिया। चलिए एकदम सही है। अब यहाँ पर देखो वन वन है, वन वन, तो ये भी एक्स हो गया, ये भी एक्स हो गया, लेकिन ध्यान देना अब आगे बढ़ना जरा। अब देखो यहां पर बेटा, अब देखो यहां पर इन दोनों में कोई कॉमन नजर आ रहा है क्या, जरा देखो A B C D, yes D common नजर आ रहा है, और डी यहां पर एक्स है तो एक्स से ही शुरुआत होगी, समझ रहे हो ना। अगर दस मोल है तो दस मोल से ही शुरुआत होगी। अब कोफिशिएंट का काम कब आता है, जब आपको आगे बढ़, जब आप दूसरे डिफरेंट का आप जब कॉन्सेंट्रेशन लिखते हो, लाइक ई और एफ का लिखना या इसका कितना बच गया, तब आपका कोफिशिएंट कॉम आता है। तो यहां पर अब देखो थ्री है, तो अब यहां पर क्या लिख दो बेटा, एक्स माइनस थ्री वाई लिख दो। अब थ्री है तो यहां पर टू है तो यहां टू वाई हो जाएगा, यहां पर वन है तो यहां पर ये वाई हो जाएगा। अब जरा कॉमन वाले को मैच करा लो एक बार, है ना, फिर आगे फिर दोबारा भी मैच कराएंगे, फाइनली फिर मैच कराएंगे। कॉमन वाला कौन सा है बेटा, कॉमन यहां पर सब सिर्फ डी है, तो डी यहां पर कितना हो गया, x minus three y. D यहां पर बेटा कितना हो चुका है, एक्स माइनस थ्री वाई, तो क्या बेटा वहां पर भी एक्स माइनस थ्री वाई लिखोगे आप? यस, यहां पर भी एक्स माइनस थ्री वाई करने वाले हो आप। मुझे लगता है कि बेटा अब आप शायद कहानी समझ गए होगे कि कैसे करना है। यहां पर भी आप इसको एक्स माइनस थ्री वाई लिखने वाले हो। चलिए दो दो रिएक्शंस को लेकर चलोगे कभी दिक्कत नहीं आएगा। डी और कोई कॉमन था इसमें? नहीं था। अब आगे बढ़ो, अब देखो बी है और ई है, तो ऊपर नजर डालो और देखो कहीं पर बी है क्या, ऊपर नजर डालो कहीं पर बी है क्या, यह समय ये बी नजर आ रहा है।
<coughs> समझ रहे हो बेटे, ऊपर हमें ये बी नजर आ रहा है, है ना, तो बी को देखना है, फिर आपको ई को देखना है, सारी चीजें आपको करते हुए समझते हुए आगे बढ़ना है और ध्यान से बिल्कुल भी कुछ भी गड़बड़ नहीं करना है। तो बेटा बी कितना है, बी यहां पर कितना है, देखो बी है और देखो यहां पर बी भी है, देखो ये बी यहां पर भी है, फिर यहां पर ई है और यहां पर भी ई है। अरे भाई साहब, तो बी भी पता है आपको, ई भी पता है, तो जितने मोल हैं उसके लिखो यहां पर, सिंपल। तो पहले लिखो आप, पहले आप क्या करो, लिखो एक बार। तो चलो लिखते हैं बी को। तो बी हमारा जो है वो कितना है बेटा, मैं लिख रहा हूं देखो, B, B naught, B naught minus two X है, पहले उतना लिख दो जितना है। ई कितना है, टू वाई है, ये लीजिए। इतनी बात समझ में आती। नाउ अब आगे बढ़ो, अब आगे बढ़ोगे तो कोएफिशिएंट का काम आना शुरू हो जाएगा। तो जब आप आगे बढ़ोगे यहां पर बेटे, तो आप बताओ बेटा यहां पर वन है, तो आप बताओ एक्स और वाई ले चुके तो अब जेड ले लो, तो माइनस जेड हो जाएगा ये। अब ये माइनस कितना है, थ्री है, तो थ्री जेड हो जाएगा। अब ये यहां पर ये कितना बन जाएगा, जेड बन जाएगा। इतनी बात समझ में आती है क्या, इतनी बात समझ में आती है क्या बेटे? आप कॉमन को जरा देख लो, तो यहां पर कॉमन क्या था बेटा इन दोनों में, कुछ कॉमन था क्या? देखो D E F, D E, तो ई यहां पर कितना हो चुका है, two Y minus three Z, तो बेटा यहां पर भी कितना हो जाएगा, two Y minus three Z. समझा पा रहा हूं ना बेटे, समझ पा रहे हो ना बेटे मैं क्या बोलना चाह रहा हूं? देखो ई का काम खत्म, ई का कांड हो गया कि नहीं हो गया बेटे? चलिए और एक चीज और देखो, बी यहां पर है और बी यहां पर है, बी यहां पर हो चुका है B minus B naught minus two X minus Z, तो बेटा यहां पर भी हो जाएगा B naught minus two X minus Z, यहां पर भी ये इतना हो जाएगा। तो देखो बी का भी कांड हो चुका है, बी का भी कांड हो गया, बी का भी काम हो गया। कहानी समझ में आ रही है क्या बेटे, बात समझ रहे हो ना क्या करना है अल्टीमेटली? तो ये चीजें देखो आपके सामने आ रही है, किस तरह से कैसे लिखना है ये आपके सामने है। बी भी हो गया, चलिए भाई फिर और मैच कराएंगे, अभी देखेंगे। अब आगे बढ़ो, एफ और जी, बेटा एफ नजर आ रहा है वाई, जी नजर आ रहा है जेड, वाह भाई वाह, गजब है ना, मस्त क्वेश्चन। तो देखो अब देखो आपको ई एफ कितना नजर आ रहा है, वाई नजर आ रहा है, ये लीजिए। जी कितना नजर आ रहा है, जेड नजर आ रहा है। एक्स भी हो गया, वाई भी हो गया, जेड भी हो गया, डब्ल्यू ले लेते हैं चलो, तो ये वाई माइनस टू डब्ल्यू कर दें इसको, इसको जेड माइनस थ्री डब्ल्यू कर दें इसको, और ये फोर है तो ये फोर डब्ल्यू हो जाएगा। आप जरा फिर से देखो, आप ध्यान से जो कॉमन कॉमन है सबको देख डालो। तो बेटा यहां पर बताओ, यहां पर एफ कितना है, चलो एफ को देखो सबसे पहले, यहां पर बेटा एफ कितना है, वाई माइनस टू डब्ल्यू, और देखो कहीं पर एफ है, ये सी एफ, तो ये आपका हो जाएगा वाई माइनस टू डब्ल्यू। चलिए एफ कंप्लीट। बस ऐसे करके आगे बढ़ते जाओ और जो पीछे वाले हैं उनको, उनको बराबर करते जाओ, बस सिंपल सा तरीका है, थोड़ा सा प्रैक्टिस कर लेना, मजा आ जाएगी। जी कहीं नजर आ रहा है कि यस जी नजर आ रहा है, तो जी यहां पर है जेड माइनस थ्री डब्ल्यू, तो बेटा इसका मतलब यहां पर भी Z minus three W G हो जाएगा, ये लीजिए। अब देखो इसके बाद बेटा सी कहीं नजर आ रहा है क्या, यस सी यहां पर हो चुका है कितना, अच्छा सी पहले से बेटा एक्स था, सी पहले से एक्स था तो सी यहां पर पहले से एक्स था, ये ऐसे देखो सी पहले से एक्स था ना, तो जब यहाँ पे सी लिखोगे तो यहाँ पर एक्स पहले से लिख दोगे, तो देखो सी पहले से एक्स था और यहाँ से फोर डब्ल्यू तो एक्स प्लस फोर डब्ल्यू हो गया, तो अगर यहाँ पर एक्स प्लस फोर डब्ल्यू हो गया तो यहाँ भी एक्स प्लस फोर डब्ल्यू हो जाएगा। अब जरा देखो और बताओ मुझे बेटा, चेक कर लो, बी कितना हो चुका है, B naught minus two X minus Z, एकदम सही। सी कितना हो चुका है, एक्स प्लस फोर डब्ल्यू, बिल्कुल। डी कितना हो चुका है, एक्स माइनस थ्री वाई, एकदम सही, चेक कर लो डी यहाँ पर, और डी यहाँ पर X minus three Y, two Y minus three Z, F आपका यहाँ पर वाई माइनस टू डब्ल्यू है बेटे, और एफ आपका यहाँ पर भी वाई माइनस टू डब्ल्यू एकदम करेक्ट है। ई आपका यहाँ पर हो चुका है E E two Y minus three Z, यहाँ भी आपका two Y minus three Z है, करेक्ट एकदम, ठीक है। और बी आप देख चुके हो B naught minus two X minus Z, और यहाँ पर भी आपका B naught minus two X minus Z हो चुका है। आई होप कि बेटा ये है कॉन, ये है कांड एक्चुअली, ये है कॉन्सेप्ट Simultaneous Equilibrium. तो पहले तो आपको ये चीजें बहुत अच्छे से लिखनी आनी चाहिए साइमल्टेनियस में, और अगर आप ये चीज लिखना सीख गए हो तो हमेशा दो दो रिएक्शंस को लेकर आगे बढ़ते जाओ और बाकी के पीछे जो रिएक्टेंट या प्रोडक्ट है उनको मैनेज करते जाओ। जैसे जो आगे चेंज हो वो पीछे चेंज उसको सही कर दो, जो फिर आगे बढ़ो फिर आगे वाला जो चेंज हो उस पर्टिकुलर स्पीसीज में पीछे जाकर उसको सही कर दो, और ये सब एक साथ इक्विलिब्रियम पे आ जाती है। तो आई होप आप कहानी समझ गए होंगे और कोएफिशिएंट के बेसिस पे आपको आगे बढ़ना है और समझना है चीजों को। तो ये था कॉन्सेप्ट ऑफ क्या बेटा, Simultaneous Equilibrium. अब बेटा बताओ, इसमें कुछ हम लोग लॉ वगैरह यूज करते हैं, जरा वो देख लो, बहुत सिंपल सा है। Simultaneous Equilibrium में क्या लॉ है वगैरह थोड़ा सा वो थोड़ा सा देखो क्या है, है ना, क्योंकि इनकी जरूरत हमें पड़ेगी आगे, तो हम इनका बहुत अच्छे से आसानी से यूज करके क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे। तो अब एक चीज बताओ बेटा, क्या किसी भी साइमल्टेनियस रिएक्शन कोई सा भी कैसा भी दुनिया का आ जाए, क्या आप मुझे एक चीज ये बताओ बेटे, क्या आप उसका ये रिएक्शन है ना, कमेंट बॉक्स में लिख के जरूर बताना कि क्या ये आप ये उसका रिएक्शन हंड्रेड परसेंट परफेक्टली सही से लिख सकते हो क्या। Simultaneous Equilibrium क्या है वो भी मैं आपको बता चुका हूं बहुत बढ़िया डिटेल में, किस तरह से उसके रिएक्शंस में हम आगे बढ़ेंगे <clears throat> विथ स्टोइकियोमेट्रिक कोएफिशिएंट, कैसे कैसे हम एक्स वाई जेड लिखेंगे, उनका डब्ल्यू लिखेंगे, वो सारा का सारा चीज मैं आपको समझा चुका हूं दो तीन रिएक्शंस लेकर। तो अब थोड़ा सा लॉ समझ लेते हैं क्या यहां पर यूज होता है, उसके बाद फिर क्वेश्चंस पे आते हैं, है ना। तो जैसे कि मैंने कहा था ना कि पहले हम आपको कॉन्सेप्ट समझाएंगे, उससे रिलेटेड जो भी है उसका उसके क्वेश्चंस करेंगे, तो हमें दिक्कत कहीं पर भी नहीं आएगी। चलिए, तो पहला जो आपका है वो क्या है, देखो अब बहुत अच्छे से पता है आपको, उसमें ज्यादा नहीं जाएंगे। डाल्टन्स लॉ पार्शियल प्रेशर आपको पता है जो यूज होगा। किसी भी किसी भी गैस का अगर आपको पार्शियल प्रेशर निकालना है तो उसके टो, तो सिस्टम का टोटल प्रेशर और उस गैस के मोल फ्रैक्शन से मल्टीप्लाई कर दो तो उसका पार्शियल प्रेशर आ जाता है। सो पी इक्वल्स टू क्या होगा, P T into X A, X is mole fraction of A in gaseous phase. Similarly P B क्या होगा, P T into X B, right, समझ रहे हो आपको। और टोटल प्रेशर क्या होगा, अगर सिस्टम के अंदर ए और बी दो ही गैसेस हैं तो दोनों के पार्शियल प्रेशर का सम होगा, that will be total pressure. Mole fraction of A क्या होगा, moles of A by total moles. Mole fraction of B क्या होगा, moles of B by total moles, ये आपको पता है, ठीक है। आगे बढ़ो, मान लेते कोई एक सिस्टम है जहां पर वॉल्यूम और टेम्परेचर कांस्टेंट है बेटे, तो यूजिंग पीवी इक्वल्स टू एनआरटी, अगर वॉल्यूम और टेम्परेचर कांस्टेंट है, वॉल्यूम और टेम्परेचर कांस्टेंट है, है ना। तो पी को हमने ऐसे लिखा तो वी इधर चला गया। तो देखो अब टी कांस्टेंट, वी कांस्टेंट, बोलो बेटा, और आर वैसे ही constant, whole thing is constant, so P को P is directly proportional to N हो गया, यानी P equals to K N, समझ रहे हो बेटे, यानी P बाई एन, एन को नीचे ले आओ इज कांस्टेंट, यानी P one by N one equals to P two by N two, या फिर पी टू को इधर ले आओ, एन वन को इधर ले जाओ, so P one by P two equals to N one by N two, यानी प्रेशर का ratio is equals to mole का रेशियो। अरे भाई साहब, प्रेशर का ratio is equals to mole का रेशियो। तो अगर वॉल्यूम और टेम्परेचर कांस्टेंट है तो जो प्रेशर रेशियो होगा वही मोल रेशियो होगा। यानी कि अगर इक्विलिब्रियम पर प्रेशर पी इक्विलिब्रियम है और इनिशियल प्रेशर पी नॉट है तो बेटा यहां पर जो प्रेशर का रेशियो होगा वही मोल का रेशियो होगा। तो इक्विलिब्रियम पर प्रेशर अगर पी इक्विलिब्रियम है तो इक्विलिब्रियम पर मोल्स कितने होंगे, एन इक्विलिब्रियम होंगे। इनिशियल प्रेशर अगर पी नॉट है तो बेटा इनिशियल मोल कितने होंगे, एन नॉट होंगे। जो इनका रेशियो प्रेशर का होगा वही रेशियो मोल का होगा। याद, या, ध्यान रखना, याद यूज करेंगे इन सब चीजों को क्वेश्चंस में, तो पहले ही समझ लो आप। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब अवोगाड्रोस लॉ क्या बोलता है कि at constant pressure and temperature volume is directly proportional to moles. तो कांस्टेंट प्रेशर एंड टेम्परेचर, तो भैया यहां पर प्रेशर और टेम्परेचर कांस्टेंट है बेटा इस बार, तो, तो सीधे सीधे वॉल्यूम और मोल में क्या रिलेशन आ रहा है देख लो, डायरेक्ट रिलेशन आ रहा है कि नहीं आ रहा है। So volume is directly proportional to mole, so volume is, तो V equals to K N, यानी V by N equals to constant, यानी V one by N one equals to V two by N two. अब चाहो तो अब क्या करो, एन वन को इधर ले जाओ, वी टू को नीचे ले आओ, तो V one by V two equals to N one by N two, यानी वॉल्यूम का रेशियो इज मोल रेशियो। अरे भाई साहब, यानी जो वॉल्यूम का रेशियो होगा वही मोल रेशियो होगा। आप सुन लो इस कॉन्सेप्ट का क्या यूज होने वाला है, बहुत तगड़ा क्वेश्चन बनता है यहां पर साइमल्टेनियस में, ध्यान रखना। यानी जो वॉल्यूम का रेशियो वो मोल का रेशियो, अगर प्रेशर और टेम्परेचर कांस्टेंट है तो। अब बेटा बताओ, मान लो ये वॉल्यूम को हम टोटल वॉल्यूम से डिवाइड कर दें तो ये वॉल्यूम का रेशियो बना, मोल को अगर हम टोटल मोल से डिवाइड कर दें तो ये मोल का रेशियो बना। तो बेटा बताओ, volume divided by total volume is volume fraction. जैसे मोल फ्रैक्शन क्या होता है, मोल्स बाय टोटल मोल्स, तो भैया मोल का रेशियो ही तो है ये, देखो यूजिंग दिस कॉन्सेप्ट। और बेटा ये वॉल्यूम का रेशियो, यानी कि अगर हम अवोगाड्रोस लॉ की बात करें तो volume fraction equals to mole fraction होगा। वाह जनाब वाह, वाह जनाब वाह, यानी volume fraction is directly proportional to mole fraction. यानी कि कहीं पर अगर मोल फ्रैक्शन लिखा है तो उसको रिप्लेस करके सीधे वॉल्यूम फ्रैक्शन लिख सकते हैं। दिखाऊंगा क्वेश्चन में लगा के इस कॉन्सेप्ट को दिखाऊंगा, आप देखिएगा तो जनाब जरा बात समझ में आती है। यानी कि हमारा डाल्टन्स लॉ ऑफ पार्शियल प्रेशर क्या बोलता था, हमारा डीएलपीपी क्या बोलता था कि पीए इक्वल्स टू बेटे क्या होता है, PT into mole fraction of A. और भैया mole fraction is directly proportional to volume fraction, यानी हम पीए को अब क्या लिख सकते हैं, PT into volume fraction of A. बेटा बताओ लिख सकते हैं कि नहीं लिख सकते हैं? अब ये सब तैयारी करा रहा हूं कि अच्छे तगड़े तगड़े एडवांस क्वेश्चन आप सब चुटकी में सॉल्व कर पाओ। सिमिलरली बेटे बताओ पीबी इक्वल्स टू हम क्या लिखते हैं using using Dalton's law of partial pressure, PT into XB, XB is mole fraction of B और mole fraction is directly proportional to volume fraction. अरे इसका मतलब बेटा हम पीबी को यहां क्या लिख सकते हैं, total pressure into volume fraction of B, into volume fraction of B. जरा देखिए जनाब, वही तो मैंने आपको बताया कि PA equals to PT into volume fraction of A.
और वॉल्यूम फ्रैक्शन क्या होगा आपको पता है, वॉल्यूम बाय टोटल वॉल्यूम। यानी अगर ए का वॉल्यूम फ्रैक्शन, जैसे मोल फ्रैक्शन निकालते थे तो मोल लेते थे, तो वॉल्यूम फ्रैक्शन में हम वॉल्यूम लेंगे, तो वॉल्यूम फ्रैक्शन ऑफ ए क्या होगा बेटा, volume of A by total moles. Similarly PB equals to क्या होगा बेटा, PT into volume fraction of B, and volume fraction of B क्या होगा, volume of B by total volume. अब बताओ बेटा, ऐसे करके फिर सारे क्वेश्चंस आप सॉल्व कर सकते हो कि नहीं कर सकते हो, बोलो बेटे, है ना। तो देखो मैंने Simultaneous Equilibrium बेटा देखो स्टेप बाय स्टेप लोग बढ़ रहे हैं और चीजों को तगड़े से समझने की कोशिश कर रहे हैं कि कैसे कैसे क्या क्या चीजें हो सकती हैं, और बढ़िया से एकदम मस्त तरीके से समझना है चीजों को, बढ़िया तरीके से, है ना। अब ध्यान से अब एक दो क्वेश्चन करते हैं तब और आनंद आएगा, है ना। एक दो क्वेश्चन करते हैं तब और आनंद आएगा बेटे, है ना। आनंद रास्ते में है, बस जैसे क्वेश्चन करेंगे तुरंत आ जाएगा, ठीक है। चलिए, तो क्वेश्चंस ऑन Simultaneous Equilibrium. तो Simultaneous Equilibrium का मैंने ब्रीफिंग किया कॉन्सेप्ट का पहले तो आपको, और जहां पे हिट करना वही कॉन्सेप्ट का ब्रीफिंग किया मैंने एकदम तगड़े से आपको बताया कि भाई ये चीजें हो सकती है, कौन कौन से लॉ हम लोग जनरली यूज कर सकते हैं। ध्यान रखना बेटा, ध्यान रखना बेटा, अगर प्रेशर और टेम्परेचर कांस्टेंट है तो हम मोल फ्रैक्शन की जगह पर वॉल्यूम फ्रैक्शन भी लिख सकते हैं। और इस चीज का अभी आपको हम आने वाले सेशंस में इसका एग्जांपल और क्वेश्चन साइमल्टेनियस का हम आपको करके दिखाएंगे, और, और भी कई चीजें हम आपको करके दिखाएंगे, बड़े अच्छे अच्छे क्वेश्चन हम आपको करके दिखाएंगे। जेटीजी में तो मैंने आपको दिखाया है अभी, ठीक है। तो आप इसके क्वेश्चन सॉल्व करके देखते हैं, ठीक है बेटे। तो चलिए अब देखते हैं क्वेश्चन ऑन Simultaneous Equilibrium, है ना। और यहां से जो कॉन्सेप्ट मैंने सिखाया है उनको बढ़िया से अप्लाई करके देखते हैं, ठीक है। ओके, तो ये रहा आपके सामने बेटे। तो हम सबसे पहले बेट बात करेंगे बेटा question on Simultaneous Equilibrium first, है ना। फर्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, और ये रहा क्वेश्चन बेटे आपके सामने, देखिए ध्यान से, अच्छे से पढ़िए। अगर आप खुद से सॉल्व करना चाहते हो तो आप इसको पॉज करके सॉल्व कर लो, उसके बाद फिर मैं डिस्कस करूं, उससे मैच कर लो, ठीक है। और ऐसे करके बहुत तगड़े तगड़े क्वेश्चंस बेटा साइमल्टेनियस के हम लोग करेंगे, एकदम एकदम एडवांस लेवल के, है ना। तो एकदम बिंदास तरीके से देखिए आप। अब इसमें क्या है देखो जरा बेटा, when NO and NO2 are mixed following equilibrium occurs. आपने NO और NO2 को क्या किया, इस सिस्टम के अंदर NO लिया और NO2 लिया बेटा, और दोनों को क्या कर दिया, मिक्स कर दिया, तो इस तरह के इक्विलिब्रियम। तो पहले तो चेक करो बेटा क्या ये Simultaneous Equilibrium है। तो उसके लिए जरूरत जरूरी क्या है कि सेम कंटेनर, तो एक ही कंटेनर के अंदर हो रही है रिएक्शन, चलो ये भी ठीक है। और कोई भी एक मिनिमम स्पेसीज कॉमन आनी चाहिए दोनों में से। तो देखो यहां पे NO2 है और यहां NO2, yes, so this is Simultaneous Equilibrium. चलिए बहुत अच्छी बात हो जाती है। आगे देखें, initially NO and NO2 are mixed in a mole ratio of one is to two. अच्छा, इनका केपी दिया है बेटे और दूसरे का केपी निकालना है। केपी दिया है तो क्या हम सीधे प्रेशर के फॉर्म में ले सकते हैं? अच्छा एक चीज बताओ बेटा, यहां पर हम अगर आप एक, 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 आपसे एक चीज पूछें कि भाई यहां पर सिस्टम का क्लोज सिस्टम लिया गया है, ठीक है, यानी सिस्टम का वॉल्यूम कांस्टेंट है, टेम्परेचर चेंज नहीं हो रहा, टेम्परेचर कांस्टेंट है। यानी याद करो फिर अगर वॉल्यूम कांस्टेंट है और टेम्परेचर कांस्टेंट है तो अभी मैंने उस टाइम पे बताया था आपका कि बेटा जो प्रेशर रेशियो होगा ratio is equals to क्या था, मोल रेशियो, याद है बेटे? Pressure ratio equals to mole ratio, PV को एनआरटी यूज किया था हम लोगों ने। तो भैया यहाँ पर वॉल्यूम कांस्टेंट है, टेम्परेचर कांस्टेंट, आर वैसे भी constant, so pressure is directly proportional to N, यानी जो प्रेशर का रेशियो अभी मैंने आपको जस्ट समझाया लॉ में, याद करो, राइट। अब यहां पर क्या कह रहा है कि एनओ और NO2 का मोल रेशियो है ना, यानी मोल्स ऑफ एनओ समझना is to moles of NO2 is one is to two. यानी अगर हम ये बोल दें यहां पर कि मोल्स ऑफ एनओ आपका, समझना बेटे बात को ध्यान से, एकदम गौर फरमाइएगा, मोल्स ऑफ एनओ कुछ आपका सपोज है ना वन है तो इसको वन एक्स ले लो या वन के ले लो, तो मोल्स ऑफ NO2 आप कितना ले सकते हो बेटा, टू के ले सकते हो। और दोनों का अगर हम रेशियो की बात करें तो moles of NO by moles of NO2 आपका क्या, वही मतलब वन बाई टू ही तो है वैसे बेसिकली, तो ये वन और टू ऐसे ले सकते हो। अब जो मोल रेशियो बेटा क्या वही आपका प्रेशर का रेशियो होगा, यानी कि pressure of NO by pressure of NO2 भी आपका वन बाई टू होगा। यहां से देखो pressure ratio equals to mole ratio, यानी अब चूंकि प्रेशर की बात आ रही है तो एनओ और NO2 का प्रेशर रेशियो वन टू होगा, यानी कि हम प्रेशर ऑफ एनओ को इनिशियल अगर हम वन है तो बेटा वन पी नॉट ले सकते हैं, क्या प्रेशर के फॉर्म में ही ले लेते हैं, आई थिंक ज्यादा बेटर रहेगा, बोलो बेटे। और प्रेशर ऑफ NO2 बेटा हम यहां से कितना ले सकते हैं, जरा देखो यहां पर टू है तो कितना ले सकते हैं, क्या हम टू पी नॉट ले सकते हैं क्या? ये बात समझ में आती है कि नहीं आती है? यानी कि एनओ और NO2 का जो प्रेशर है इनिशियली, यानी इनिशियली एनओ का प्रेशर कितना होगा, पी नॉट होगा, इनिशियली NO2 का प्रेशर कितना होगा, टू पी नॉट होगा। अब बताओ ये बात समझ में आती है कि नहीं आती बेटे आपको? तो बताओ, हमने कहा था ना कि लॉ जो मैं आपको समझाऊंगा उसका यूज करके दिखाऊंगा, तो यूज किया कि नहीं किया? तो मोल रेशियो जो बेसिकली है वो बेटा बेसिकली किसके बराबर है, प्रेशर रेशियो के बराबर है। तो जो मोल रेशियो होगा एनओ और NO2 का वही उसका प्रेशर का रेशियो होगा। तो अगर ये वन इस टू है तो पी एनओ आपका वन पी नॉट हो जाएगा, यानी पी नॉट हो जाएगा, और पी एनओ टू आपका टू पी नॉट हो जाएगा। ये कहानी यहां से यहां तक आपको समझ में आती होगी आई थिंक। चलिए अच्छा, अब चलो रिएक्शन लिखते हैं बेटे और इसको आगे समझने की कोशिश करते हैं, थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं और बढ़िया तरीके से थोड़ा सा इसको समझने की कोशिश करते हैं बेटे। ओके, ध्यान दीजिएगा और गौर फरमाइएगा बेटे, देखिएगा जरा ध्यान से। चलिए मैं रिएक्शन लिख रहा हूं। तो रिएक्शन आपका है टू एन ओ टू प्लस, एकदम ध्यान से बेटे, है ना, two N O two, two N O two ही था, है ना, आराम से करेंगे, कोई जल्दबाजी नहीं बेटे, और पूरा एकदम प्रॉपर तरीके से सॉल्व करेंगे इसको। टू एन ओ टू गिब्स क्या था बेटा, एन टू ओ फोर था, राइट। इसका आपका केपी दिया था कितना, सिक्स पॉइंट एट। फिर आपका रिएक्शन, नेक्स्ट जो रिएक्शन था वो क्या था, एनओ प्लस एनओ टू था बेटे, और ये आपका बनाया था क्या, एन टू ओ थ्री। इसका केपी आप निकालना चाहते हो। अब मुझे बताओ बेटा, आप मुझे बताओ प्रेशर ऑफ एनओ कितना आपने लिया, पी नॉट ना। और प्रेशर ऑफ NO2 आपने इनिशियली कितना लिया, टू पी नॉट, मतलब गिवन है, लिया क्या, गिवन है इनिशियली। NO2 आपका टू पी नॉट है और ये पी नॉट इनिशियली आपको गिवन है, तो भाई लिख लो। तो NO2 कितना है देखो, टू पी नॉट, NO2 कहां कहां पर है, यहां पर है टू पी नॉट, जितना है उतना लिखो ना, टू पी नॉट और टू पी नॉट। बताओ बेटा इतनी बात समझ में आती है। देखो NO2 टू पी, भाई इनिशियली जो NO2 है इस सिस्टम के अंदर वो कितना है, टू पी नॉट, तो जहां जहां पर NO2 टू पी नॉट ही होगा इनिशियली, तो two P naught two P naught हो गया। NO कितना है, पी नॉट, तो NO आपने लिख लिया पी नॉट, ये देखो NO यहां पर है पी नॉट। इतनी बात समझ में आती है क्या? अब बेटा बताओ इसके बाद फिर आप नेक्स्ट आगे बढ़ सकते हो कि नहीं बढ़ सकते हो, कैसे आगे बढ़ो? आप यहाँ पे टू है तो माइनस बेटा क्या कर दो, आप चाहो तो प्रेशर के फॉर्म में ही लिख लो, तो यहाँ पे पी वन ले लेते हैं, तो माइनस टू पी वन करते हैं इसको। तो बताओ बेटा यहाँ पर वन है तो ये पी वन हो जाएगा, ध्यान देना। अब अगर ये two P naught minus P one हो चुका है तो नीचे भी NO2 है बेटे, तो अगर ये two P naught minus P one हो, two minus two P one हो चुका है तो ये भी two P naught minus two P one हो जाएगा। समझ रहे हो अभी सिखाया था कि नहीं सिखाया था? हो गया। अब आगे अगर हम बढ़ें, अब अगर हम आगे बढ़ें बेटा, तो यहां से चूंकि आप P1 ले चुके हो तो यहां पे इसको आप P2 ले सकते हो, तो इसको P2 बोल दिया। अब यहां भी वन है तो यहां पर माइनस पी टू हो जाएगा, अरे भाई साहब, और ये P2 हो जाएगा। अब चूंकि अब फिर से NO2 two P naught minus two P one minus P two हो चुका है, तो बेटा यहां पर भी ये माइनस पी टू हो जाएगा। कहानी समझ में आ रही कि नहीं आ रही है? तो कितनी गर्दा चीज है बेटे ये, है ना। तो हमने कहा था ना कि पहले रिएक्शन लिखना सीख लो, तो जब आपने रिएक्शन लिखना सीख लिया तो फिर सारी चीजें आपके लिए आसान हो जाएंगी। तो देखो ये कुछ कहानी आपके सामने थी बेटे, ये कुछ कहानी आपके सामने थी। चलो क्वेश्चन को थोड़ा सा और एक बार पढ़ते हैं, कुछ और दिया है क्या डेटा, समझना, बढ़िया समझना, कोई जल्दबाजी नहीं। The total pressure at equilibrium was five atmosphere, यानी यहां पर बेटा टोटल प्रेशर पीटी दिया हुआ है इक्विलिब्रियम पर, कितना है फाइव एटमॉस्फेयर। अभी देखेंगे कैसे क्या करना है, एक बार डिटेल थोड़ा सा नोट कर लें अगर हम। The partial pressure of N2O4, अरे भाई साहब N2O4 का partial pressure, partial pressure of N2O4 at equilibrium is 1.7 atmosphere, 1.7 atmosphere भाई। तो अब देखो N2O4, अरे लो ये है N2O4 जनाब, ये है N2O4, इसका पार्शियल प्रेशर। अब देखो ये सब simultaneous equilibrium की बात हो रही है, सब इक्विलिब्रियम पे आ चुके हैं। तो बेटा बताओ इसका मतलब क्या है, यहां से पार्शियल प्रेशर ऑफ N2O4 1.7 है, इसका मतलब क्या P1 का वैल्यू पता चल गया? यस P1 पता चल गया। सो नाउ P1 is 1.7 atmosphere. बताओ बेटे यही तो आपका P1 है, is equals to P1। देखो पार्शियल प्रेशर ऑफ N2O4 यही तो है P1, ये लीजिए जनाब। यानी एक चीज आपको पता चल चुकी है, और वो क्या पता चल चुका है आपको बेटे, P1 पता चल चुका है। बताओ बेटे क्या यहां तक बात है ना, एकदम मस्त और जबरदस्त क्वेश्चन, बढ़िया है बेटा, अच्छे से सीखो, तगड़े से सीखो, और हर चीज बहुत क्लियर वे में आपको समझाऊंगा, एकदम टेंशन नहीं लेना है, कोई जल्दबाजी नहीं करनी है, आराम से सीखना है। चलिए ये हो गया यहां तक। अच्छा बेटा टोटल प्रेशर फाइव एटमॉस्फेयर दिया है, तो टोटल प्रेशर अगर हम देखें तो सिस्टम के अंदर क्या क्या है जरा ये बताओ।
NO2 है, चलो partial pressure of NO2, total pressure भाई सभी का सम होगा, डाल्टन्स लॉ यही बोलता है ना। N2O4 है, partial pressure of N2O4 plus और क्या है बेटा, देखो NO2 हो गया, N2O4 हो गया, NO है, NO है, और क्या N2O3 है। अब देखो, अब कुछ लोग, अब चूंकि आप एडवांस की तैयारी कर रहे हो तो आई थिंक आप ये मिस्टेक तो नहीं करोगे, बट, uh, जो लोग अगर पहली बार ज़्यादा कॉन्सेप्ट जिनको ज़्यादा नहीं पता होगा, अगर वो लोग देख रहे हो तो ऐसा मत समझना कि यहाँ भी NO2 यहाँ भी NO2 है ना, NO2 को, uh, uh, partial pressure of NO2 plus partial pressure of NO2 लिख देते हैं। अरे भाई सिस्टम के अंदर NO2 तो NO2 ही है ना, और देखो ना बराबर है, यहाँ भी वही है यहाँ भी वही है, तो दो बार मत लिख देना भाई। सिस्टम के अंदर जितना भी NO2 होगा, एक ये रूम है, अब इसके अंदर NO2, भाई रिएक्शन 10 हो रही होंगी चाहे जितनी हो रही हो, अगर NO2 का प्रेशर सिस्टम के अंदर जो है बेटा वही रहेगा कि नहीं इक्विलिब्रियम पे, तो NO2 का प्रेशर यहां पर पूरे सिस्टम में इक्विलिब्रियम पे कितना है, two P naught minus two P one minus P two, two P naught minus two P one, मतलब NO2 आपको एक बार ही लेना है, है ना। फिर N2O4 हो गया, हो चुका है, हो गया, NO हो गया, N2O3 हो गया। अब इन सबको अगर आप ऐड कर दो तो जरा देखो क्या मिलेगा आपको टोटल प्रेशर। तो यहां से एक रिलेशन आपको और मिल जाएगा, लिखते जाओ फटाफट। तो ये आपका आ जाएगा two P naught minus P two P one minus P two, ये आपका NO2 हो गया, है ना। एक बार ऐसे लिख लो। N2O4 कितना है बेटा, P1 है, P1, P1 का वैल्यू पता है, चाहो तो आप यहां पर P1 डाल दो, पहले से ही डाल दो क्योंकि आपको P1 पता है, तो P1 यहां पे लिख दो बेटा सीधे में 1.7, 1.7, ये आपका N2O4 हो गया, प्लस NO कितना है बेटे, P naught minus P two है, P naught minus P two है, लीजिए। और प्लस बेटा N2O3 कितना है, देखो यहाँ से P2 है बेटे, ये देखो P2 है तो P2 लिख दिया, और ये आपका टोटल प्रेशर आपका दिया है इक्विलिब्रियम पर 5 एटमॉस्फेयर है। इसको सिंप्लीफाई करके आप लाओगे तो आपको यहाँ से मिलेगा three P naught minus P two equal to six point seven. ये लीजिए, एक रिलेशन पी नॉट पी टू में आ गया कि नहीं आ गया? तो अगर ये सब पता चल जाएगा तो हमें केपी वगैरह पता चल जाएगा कि नहीं पता चल जाएगा, बोलो बेटे। अब एक चीज देखो, पहले वाले रिएक्शन का केपी दिया हुआ है, पहले वाले रिएक्शन का केपी दिया हुआ है, तो अगर यहीं पर अगर हम इसका केपी का फॉर्मूला लिखें पहले रिएक्शन का, तो क्या होगा, pressure of N2O4 that is P1 divided by pressure of NO2 whole square, तो NO2 कितना है, two P naught minus two P one, समझ रहे हो बेटे कहानी, माइनस टू पी वन, समझो बात को, माइनस पी टू का होल स्क्वायर, ये केपी, और ये दिया है आपका 6.8, ये कितना दिया बेटा आपको 6.8। बोलो कहानी समझ में आती है क्या बेटे? और इसका वैल्यू आपका जो दिया हुआ है आपका है ना, P1 का वैल्यू कितना दिया है बेटा, देखो 1.7, तो आप यहाँ पे P1 को हटाओ, इसको भी 1.7 लिख दो, इसको 1.7 लिखो। अब इसको सिंप्लीफाई करोगे तो बेटा क्या एक रिलेशन, ये मान लो ये फर्स्ट रिलेशन आ गया, इसको सिंप्लीफाई करोगे तो क्या बेटा एक रिलेशन आपको और मिल जाएगा क्या? तो जब इसको सिंप्लीफाई करोगे आप, है ना, अच्छा P1 यहां पर भी डाल दो बेटा 1.7, तो P नॉट और P2 में रिलेशन आएगा, और वो देखो रिलेशन बेटे क्या आएगा P नॉट पी टू में, ध्यान देना। तो इसको जब आप सिंप्लीफाई करोगे तो पी नॉट देखो ये 1.7 ये 4 टाइम्स चला जाएगा इधर, और यहाँ पर 3.4, मतलब इसको सिंप्लीफाई अगर आप करोगे तो बेटा यहाँ से आपको मिल जाएगा कितना, अ, मिलना चाहिए, स्क्वायर है, है ना। अब इसका स्क्वायर है, अब देखो यहाँ पे 4 आ जाएगा तो स्क्वायर रूट करोगे तो 2 हो जाएगा, मतलब सिंपल है, कैलकुलेशन नहीं है बेटे इसमें, कैलकुलेशन बेटे नहीं है इसमें, ध्यान रखना। तो आपका आ जाएगा two P naught minus P two is equal to three point nine. अब बेटा बताओ, दो इक्वेशंस हैं, क्या हम इन दोनों को सॉल्व करके पी नॉट और पी टू, देखो पी वन तो आपको पहले से पता था, पी वन तो आपको पहले से पता था, कितना था बेटा बताओ, वन पॉइंट सेवन एटमॉस्फेयर था। अब आप इन दोनों को सॉल्व कर लो और यहाँ से बेटा पी नॉट भी निकाल लो और यहाँ से पी टू भी निकाल लो, तो पी नॉट भी आ जाएगा, पी टू भी आ जाएगा। बोलो बेटे, तो पी नॉट यहाँ से अप्रोक्सीमेटली ten point two point eight atmosphere के आसपास आ, जा, आ जाता है बेटे, और पी टू जो आपका आ जाता है यहाँ से वो आपका पी टू भी वन पॉइंट सेवन एटमॉस्फेयर के आसपास आता है। ये लीजिए जनाब, यहाँ तक बात समझ में आती है कि नहीं आती है? कहानी क्लियर है? कहानी क्लियर है बेटे? यानी कि आपको क्या क्या पता चल चुका है, पी वन पता चल चुका है, पी नॉट पता चल चुका है, पी टू पता चल चुका है। अब आप चाहो जो चाहो वो निकालो इक्विलिब्रियम आपको भाई। अब यहां पर क्या क्या वेरिएबल्स थे, इस, अगर आप इस रिएक्शन में देखो तो बेटा आपको क्या क्या वेरिएबल्स मिले थे, P, P naught, P one, P two, ये सब पता चल चुका है। अब इसका केपी निकाला तो केपी नहीं आ जाएगा क्या बेटे? सीधे केपी का फॉर्मूला लिखो, इसका वैल्यू पुट करो और केपी निकालो। बोलो बेटे, कहानी समझ में आ रही है कि नहीं आ रही है? कहानी समझ में आ रही है कि नहीं आ रही है? बोलो बेटे, है ना? तो आप सीधे केपी निकाल सकते हो कि नहीं निकाल सकते हो? तो इसका बस केपी का फॉर्मूला लिखो और वहां पर आप पुट करो। तो केपी का फॉर्मूला क्या होगा देखो, उसके लिए लिखो यहीं पर। अब इसको मैं सॉल्व नहीं करूंगा, ठीक है। अब आप केपी का फॉर्मूला क्या होगा उस रिएक्शन के लिए, बस इतना देखें आप। देखो केपी का फॉर्मूला क्या होगा, यहां से देखो, सीधे लिख दो P two divided by two P naught minus two P one minus P two into P naught minus P two. KP का फॉर्मूला सीधे सीधे लिख दो। So that will be P two, ध्यान देना बेटा, P two divided by P naught minus P two into two P naught minus two P one minus P two. और यहाँ से आपको ये सारी वैल्यूज पता है, इसको सिंप्लीफाई करो बेटा और केपी निकालो, इसको सिंप्लीफाई करो और केपी निकालो, है ना। तो केपी बेसिकली इसको चाहो तो आप केपी टू बोल दो, क्या बोल दो इसको, केपी टू बोल दो, इसको आप केपी वन बोल दो, इसको आप केपी टू बोल दो, ठीक है, इस तरह से। तो केपी टू इसको सिंप्लीफाई करके निकालो तो ये अप्रॉक्सीमेटली बेटा आपका थ्री पॉइंट जीरो नाइन के आसपास आएगा। अब बताओ बेटे क्या क्वेश्चन, वापस आओ और फिर से देखो क्या करना था। Calculate the partial pressure of each gas at equilibrium and KP for second reaction. तो केपी वन इसको अगर बोल दिया, इसको हमने केपी टू बोल दिया, तो बेटा अगर आपका ये केपी वन था और ये केपी टू था तो केपी टू आ चुका है थ्री पॉइंट जीरो एट। और बेटा सभी का पार्शियल प्रेशर, तो भैया सभी का पार्शियल प्रेशर भी आप निकाल लें। तो पार्शियल प्रेशर सभी का क्या है, पी नॉट पता है, है ना, पी नॉट पता है टू पॉइंट, है ना, देखो अभी आप निकाल चुके हो, पी नॉट कितना टू पॉइंट एट है, P one P two one point seven है। तो अगर आप सभी का पार्शियल प्रेशर निकालना चाहते हो बेटा तो आप निकाल लो। जैसे पार्शियल प्रेशर ऑफ अगर हम बात करें एनओ टू, तो एनओ टू कितना था, two P naught minus two P one minus P two, सबका वैल्यू डालो, सब पता है आपको, ये आपका आ जाएगा zero point five. Partial pressure of N two O four आपको पता है पहले से क्या था, पी वन, तो आपको पता ही पहले से one point seven at equilibrium. Partial pressure of N two O three चाहिए आपको। अब एन टू ओ थ्री कितना था चेक कर लो, एन टू ओ थ्री देखो पी टू था और पी टू कितना है one point seven, so that is P two.
So P two is basically one point seven. बोलो बेटा और क्या है बेटा बताओ, और कुछ है इसमें? यस, एनओ है, P naught minus P two. So partial pressure of NO चाहिए आपको। So partial pressure of NO कितना आ जाएगा, P naught minus P two. तो पी नॉट डालो और पी टू डालो, इसको सिंप्लीफाई करो बेटे, तो ये आपका वन पॉइंट वन के आसपास आ जाएगा। बोलो बेटे सारी की सारी चीज़ें आपके आ जाएंगी कि नहीं आ जाएंगी? तो ये था आपका पहला क्वेश्चन, था ना मस्त और ज़बरदस्त तगड़ा क्वेश्चन, एकदम बिंदास मस्त वाला। बोलो बेटे कहानी क्लियर हो गई? तो ये आपका क्वेश्चन कुछ ये देखो, पहला क्वेश्चन सॉल्व किया हम लोगों ने। तो ये बेटा एडवांस क्वेश्चन देखो, कई सारे कॉन्सेप्ट्स लगे यहाँ पर, कई सारे कॉन्सेप्ट्स लगे देखो यहाँ पर, है ना। लॉ भी हमने लगाया यहाँ पर, मोल रेशियो प्रेशर रेशियो के बराबर किया, किया कि नहीं किया बेटे, उसका सिंप्लीफाई किया, कैसे कैसे क्या क्या करना है, Simultaneous equilibrium का रिएक्शन लिखा हम लोगों ने बढ़िया तरीके से, प्रॉपर तरीके से, और सिंप्लीफाई किया और आंसर निकाला। चलिए अब देर नहीं करते हैं और बात करते हैं बेटा नेक्स्ट क्वेश्चन की, बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की, and that next question is question number two. Question number two, अब ध्यान से इसको भी करना है। अब इसमें भी देखो कैसे करना है, पानी पीते हैं, ठीक है बेटे। तो अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, सेकंड क्वेश्चन, ठीक है, क्या है, इसको भी समझने की कोशिश करते हैं। चलिए, तो ये रहा आपके सामने question number two. When one mole of gas A, इसका वन मोल दिया हुआ बेटे, is taken in a closed vessel of one litre according to the following reaction. ठीक, क्लोज्ड वेसल वन लीटर का है आपका, ये दिया हुआ है, ठीक है, यानी कि वॉल्यूम कांस्टेंट होगा सिस्टम का और टेम्परेचर नहीं है तो टेम्परेचर भी कांस्टेंट होगा। आपको समझ में आ रही है एक चीज, इसका मतलब यहाँ पर वॉल्यूम एंड टेम्परेचर कांस्टेंट है, यानी P is directly proportional to mole, यानी कि जो प्रेशर का रेशियो होगा वही मोल का रेशियो होगा। यहां पर ये डेटा दिया हुआ है, इसका इक्विलिब्रियम कांस्टेंट के सी वन है, इसका इक्विलिब्रियम कांस्टेंट के सी टू है। एक काम तो हम यहीं से कर सकते हैं, क्या जरा देखो बेटा, P equilibrium by P naught लिख सकते हो आप यहां से, कितना थर्टीन बाय सिक्स। और अगर पी इक्विलिब्रियम प्रेशर का रेशियो यानी moles at equilibrium by initial mole का रेशियो भी थर्टीन पॉइंट सिक्स होगा। और बेटा इसका इनिशियल मोल, यहीं पर रिएक्शन लिख दूं बेटे, यहीं पर रिएक्शन को लिख लेते हैं। तो अगर ये वन है इनिशियली, दिया कि नहीं दिया, तो इसको हम लिख दिया वन माइनस एक्स। जरा देखिए गौर फरमाइएगा, तो बेटा ये एक्स हो गया और ये टू एक्स हो गया। चलिए मोल, और चूंकि बेटा मोल वन है और वॉल्यूम भी वन है, तो वन से डिवाइड करोगे तो जो मोल है रेशियो एक सीधे कॉन्सेंट्रेशन रेशियो हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा, क्योंकि मोल और वॉल्यूम वन लीटर है तो वन से डिवाइड करोगे तो वही रहेगा जो मोल है कॉन्सेंट्रेशन। सो सीधे कॉन्सेंट्रेशन भी आप इसको बोल सकते हो। अब देखो कॉमन है क्या कुछ, यस सी, तो यहाँ पे ये टू एक्स है तो बेटा ये भी आपका टू एक्स हो जाएगा, और तो कुछ कॉमन है नहीं, डी और बी, यस बी कॉमन है, बी यहां पर पहले से कितना है एक्स है, तो यहां भी एक्स होगा। ध्यान दो, समझ में आ रही होगी कहानी। अब ये यहां से वाई निकलेगा बेटे, तो देखो यहाँ पे टू तो ये टू वाई हो जाएगा, और बेटा यहां पर थ्री है तो ये थ्री थ्री वाई हो जाएगा। अब बराबर कर लो सबको, तो अगर यहां पर सी टू माइनस टू एक्स माइनस वाई हो चुका है बेटे, तो यहाँ पर भी टू एक्स माइनस वाई हो जाएगा। ध्यान देना, बस यही चीज आपको ध्यान देनी है, इसलिए मैंने आपको ये चीज पहले सिखाई थी। अब भी अगर यहाँ पर थ्री वाई प्लस एक्स हो चुका है तो बेटा यहाँ पर भी थ्री वाई प्लस एक्स हो जाएगा भी, जो कॉमन है दो रिएक्शंस में वो जरूर देख लें आप, और बाकी डी जैसा है वैसा, ए जैसा है वैसा। ये लीजिए, हो गया कहानी यहाँ तक क्लियर। अब अगर आप चाहो तो, तो देखो अब बेटा बताओ, क्या हम सीधे सीधे यहाँ से ये करें कि इक्विलिब्रियम पर टोटल मोल्स कितने होंगे। सो इक्विलिब्रियम पे मोल्स निकालने के लिए क्या बोलोगे, moles of A plus moles of B, A B और C, moles of C, C हो गया D plus moles of D, ये लीजिए बी आप ऑलरेडी यहाँ पर ले लो, डिवाइडेड बाय टोटल मोल्स। तो भैया टोटल मोल्स इनिशियली, तो इनिशियली तो एन नॉट आपका वन दिया हुआ था, देखो ना इनिशियल वन मोल लिया हुआ था ए का, तो ये डिवाइडेड बाय वन। सो अब बताओ बेटा एन ए कितना है यहाँ पर, N A, N A one minus X है, एक बार फटाफट देखें, one minus X plus B कितना है बेटे बताओ, three Y minus X, three Y plus X ना बेटे, थ्री वाई प्लस एक्स। ध्यान से एकदम कोई दिक्कत वाली बात नहीं होनी चाहिए, एकदम कहानी जस्ट जबरदस्त क्लियर होनी चाहिए। इसके बाद सी कितना है बेटे बताओ, C two, two X minus Y है, देख लेना कोई मिस्टेक होगी तो आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी होगी। सी अब दो बार लिखा, दो बार नहीं, सी मतलब सी प्लस डी कितना है बेटे यहाँ पर, टू वाई है, टू वाई है ये, divided by one, divided by one. तो यहाँ से आपका जो N equilibrium by N naught आ जाएगा, या फिर सीधे सीधे वो कितना आ जाएगा बेटा, इसको सिंप्लीफाई अगर आप करोगे तो ये आपका कितना हो जाएगा, कैंसिल एंसिल करके आप चेक कर लो, तो ये जो आपका आ जाएगा one plus two X plus four Y, four Y, और इसका वैल्यू दिया आपका कितना, थर्टीन बाई सिक्स, यानी एक रिलेशन आपके सामने आ गया। ये लीजिए जनाब, one plus two X plus four Y को थर्टीन बाई सिक्स। बोलो बेटे क्या कहानी यहाँ तक क्लियर है क्या? अब दूसरा एक चीज और दिया है, कॉन्सेंट्रेशन ऑफ सी और ए का रेशियो फोर बाई नाइन दिया है। अरे भाई साहब, तो जो मोल का रेशियो वही कॉन्सेंट्रेशन, क्योंकि वन लीटर है। तो अगर आप चाहो तो देखो थोड़ा सा आगे अगर हम बढ़ लें, यहां पर मैं आपको लिख के दिखाऊं, यस इतने में काम बन जाएगा हमारा, ध्यान दीजिए गौर फरमाइए। तो कॉन्सेंट्रेशन ऑफ सी, तो बेटा concentration of C at equilibrium by concentration of A at equilibrium, जरा देखो सी कितना है बेटा, देखो two X minus Y divided by A कितना जा रहा है, देखो वन माइनस एक्स, और बेटा इनका रेशियो दिया कितना, फोर इज टू नाइन। अरे भाई साहब, तो क्या यहां से एक रिलेशन बेटे और आ जाएगा क्या आपके पास, क्या यहां से एक रिलेशन और आ जाएगा क्या बेटा आपके पास? तो एक रिलेशन आपके पास क्या आ चुका है, one plus two X plus four Y equal to thirteen by six, बोलो ना बेटे। और दूसरा रिलेशन आपका two X minus Y by one minus X ये आ चुका है। इसको आप सिंप्लीफाई करोगे है ना ऐसे ऐसे करके, तो ये एटीन है ना, ये एटीन कुछ समथिंग हो जाएगा। यहाँ से अल्टीमेटली बेटा आप बताओ, इन दोनों का यूज करके, अब आप समझ रहे हो ना कहानी, इन दोनों का यूज करके बेटे आप बताओ यहाँ से एक्स और वाई आ जाएगा कि नहीं आ जाएगा। तो यहाँ से इसको सिंप्लीफाई करना और यहाँ से निकालना, तो यहाँ से एक्स का वैल्यू जो आपका आता है, है ना, जो भी वो आएगा जीरो पॉइंट टू फोर नाइन के आसपास बेटे, और जो वाई का वैल्यू आएगा that will be zero point one six six seven के आसपास आएगा। कर लोगे ना, समझ में आ गया तरीका कैसे करना है बेटे इसको। और इसके बाद फिर देखो आपको अब क्या करना है, गौर फरमाए, वापस चलते हैं क्वेश्चन में।
Calculate K C one and K C two. अब बताओ बेटा के सी वन के सी टू आ जाएगा क्या? चलो एक काम और कर लेते हैं, इसमें और भी क्वेश्चन पूछा, पूछा जा सकता था ना कि what will be the concentration of A B C D at equilibrium. तो अगर हमें ए बी सी डी पता चल जाए तो के सी वन के सी टू सब आ जाएगा कि नहीं आ जाएगा? सभी के मोल्स निकाल लो आप इक्विलिब्रियम पे, है ना। तो जरा देखो एक बार लिखा जाए, यहाँ पर लिखा जाए, है ना। सो मोल्स ऑफ या कॉन्सेंट्रेशन सीधे लिखूं, कॉन्सेंट्रेशन लिखता हूं सीधे। बताओ बेटा concentration of A at equilibrium is one minus x, और एक्स का वैल्यू आपको पता है पॉइंट टू फोर नाइन, तो आप यहाँ पे डालोगे one minus zero point two four nine तो आपका zero point seven five one आ जाएगा, है ना। कॉन्सेंट्रेशन ऑफ बी बेटा कितना है, एक्स प्लस थ्री वाई है, चेक करते जाओ, B x plus three Y है, तो इसको सिंप्लीफाई करोगे तो एक्स का वैल्यू आपको पता है कितना, zero point two four nine plus three into zero point one six six seven, इसको सिंप्लीफाई करोगे बेटा तो आपका zero point seven four nine one के समथिंग आ जाएगा। सिमिलरली बेटा बताओ कॉन्सेंट्रेशन ऑफ सी कितना है, C C two x minus Y है, टू एक्स माइनस वाई है, तो two x minus y means two into x is zero point two four nine minus y is zero point one six six seven, इसको सिंप्लीफाई करोगे बेटा तो ये आपका zero point three three one three के आसपास आ जाएगा। सिमिलरली कॉन्सेंट्रेशन ऑफ डी बेटे कितना है, D D D two Y है, टू वाई है, so y is your two y, so two into point one six, कहानी समझ रहे हो बेटे, so two into two into zero point one six six seven, इसको सिंप्लीफाई करोगे तो zero point three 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 four के आसपास आ जाएगा। सभी के कॉन्सेंट्रेशन पता चल गए क्या आपको? सभी के कॉन्सेंट्रेशन पता चल गए क्या बेटे आपको? अब देखो, अब मैं आगे सॉल्व नहीं करूंगा, अब आप समझ लो यहीं पर बात को, क्या कि भैया सभी के कॉन्सेंट्रेशन पता चल गए बेटे, तो बताओ बेटा इसका के सी वन क्या होगा, concentration of C whole square by concentration of A into concentration of B. अब जो भी आप निकाल चुके हो यहां पे पुट करना है। सिमिलरली बताओ बेटा के सी टू क्या हो जाएगा, concentration of D whole square into concentration of B whole cube, देखो B whole cube divide by concentration of C. अब ये सारी की सारी चीजें देखो अभी मैंने सॉल्व बेटा इसको निकाल के दिखाया कि नहीं दिखाया, ए कितना है, बी कितना है, डी कितना है, सी कितना है, इन सब का वैल्यू पुट करो और के सी वन और के सी टू बेटे निकाल लो और सब सिंप्लीफाई करके जो भी वैल्यू आए वो आपका आंसर होगा। तो के सी वन जो आपका अप्रॉक्सीमेटली बेटे आएगा वो आपका जीरो पॉइंट वन वन के आसपास आता है और के सी टू जो अप्रॉक्सीमेटली आएगा वो जीरो पॉइंट वन फोर टू के आसपास आता है। चलिए, तो ये क्वेश्चन आपके सामने था बेटे, कहानी समझ में आ गई क्या बेटे? तो किस तरह से कैसे सॉल्व करना है अब आपने समझा कि Simultaneous Equilibrium का गेम कितना मस्त है, Simultaneous Equilibrium का गेम कितना मस्त है ये आप, आप समझ में आ गया होगा आपको किस तरह से अप्लाई करना है, कैसे करना है, सारी चीजें मैं आपको कैलकुलेशन के साथ साथ करके दिखा रहा हूं बेटे। क्या आप सारी चीजें समझ, अब कैलकुलेशन थोड़ा ऊपर नीचे हो जाएगा बेटा तो आप चेक कर लेना, वो आपकी जिम्मेदारी होगी, है ना। कॉन्सेप्ट आप समझ गए हो कि नहीं समझ गए हो, दैट इज मोर इंपॉर्टेंट। तो आई होप बेटा कि आपने इस पहले सेशन में जो chemical equilibrium का फर्स्ट सेशन है ये आपने एंजॉय किया होगा, आपने मस्ती किया होगा बेटे, है ना। यहाँ पर मैंने आंसर्स भी लिख दिए हैं, आप चेक कर लेना यहाँ पर, ठीक है।
और आपको बहुत मजा आया होगा। तो बेटा इसको ये तो ऐसे ही एडवांस लेवल का बेटा सीरीज अब चलता रहेगा। मैंने आपको जैसे कि बताया था केमिकल, केमिकल के बाद फिर आयोनिक लेंगे, आयोनिक में बहुत और गर्दा करने वाले हैं, इसके बाद फिर इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री और देखते हैं फिर आगे, है ना। तो अच्छा लगा है तो बेटा क्या करो, लाइक कमेंट शेयर बेटा करो, सब्सक्राइब करो बेटा, शेयर करो अपने दोस्तों के साथ, है ना, बताओ सभी को, ठीक है। तो आज का, आज का इस सेशन में इतना ही रखते हैं और नेक्स्ट सेशन में हम लोग simultaneous equilibrium के और भी फॉलो क्वेश्चंस लेके आएंगे, उनको सॉल्व करेंगे और मजे करेंगे बेटे। Okay, so thank you so much बेटा, God bless you all, love you all. खूब पढ़ो, खूब लिखो, खूब आगे बढ़ो। Why not D.